जय हिंद, स्वागत है आपका अपने स्टडी 24 Jharkhand यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज आपसे झारखंड बोर्ड के छात्रों के लिए दो दो महत्वपूर्ण अपडेट हैं जो आप लोग यहां पर स्क्रीन में देख रहे हैं, जिसमें सबसे ऊपर में दिया गया अवसर जैक ने घोषित की तिथि 17 दिसंबर को होगी परीक्षा, और नीचे मोटे अक्षरों में दिया गया कि मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा के लिए कल से जमा होगा आवेदन पत्र। और यहाँ आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है कि कल से जमा होगा इंटर का पंजीयन व ग्यारहवीं का परीक्षा फॉर्म। और दोस्तों, मैं आज इस वीडियो के माध्यम से इन दोनों अपडेट को एक एक कर संक्षेप में बहुत ही अच्छे ढंग से आप सभी छात्रों तक पहुंचाने का कोशिश करूंगा, इसीलिए आप सभी छात्र हमारे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। तो दोस्तों चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और इस अपडेट को हम लोग शुरू से देखें। लिखा हुआ प्रमुख संवाददाता रांची, यानी कि यह जो अपडेट है रांची से प्रभात खबर समाचार पत्र में प्रकाशित हुआ है, जिसमें लिखा हुआ है कि राष्ट्रीय साधन सह मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा के लिए 17 अक्टूबर से ऑनलाइन आवेदन जमा लिया जाएगा। कल है 17 अक्टूबर और कल ही से इसमें ऑनलाइन आवेदन पत्र जमा लिया जाएगा। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल द्वारा आवेदन जमा करने के साथ साथ परीक्षा की तिथि भी घोषित कर दी गई है कि आप लोगों का एग्जाम किस दिन लिया जाएगा। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि आवेदन 17 अक्टूबर से 17 नवंबर तक जमा लिया जाएगा, यानी कि लगभग लगभग एक महीने तक। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि जबकि जिला शिक्षा पदाधिकारी 19 अक्टूबर से 18 नवंबर तक आवेदन को अग्रसारित कर सकेंगे, यानी कि झारखंड के जितने भी चौबीसों जिलों के डीओ हैं तो आपके आवेदन को अप्रूव करेंगे, तभी आप लोग एग्जाम में बैठ सकेंगे और साथ ही साथ इस छात्रवृत्ति को प्राप्त कर सकेंगे। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि परीक्षा 17 दिसंबर को ली जाएगी। आप लोगों का जो एग्जाम है वो कब होगा, 17 दिसंबर को होगा। यानी कि हम लोग देख रहे हैं आवेदन पत्र जो भरा जा रहा है 17 अक्टूबर से 17 नवंबर तक, और वहीं पर एग्जाम लिया जाएगा 17 दिसंबर को, यानी कि 17 17 17 यही आपका तिथि निर्धारित है। इसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो आगे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है कि परीक्षा कुल 180 अंकों की होगी और सामान्य वर्ग BC one, BC two, E W S कोटि के बच्चों के लिए क्वालिफाइंग मार्क्स 40 फीसदी निर्धारित किया गया, यानी कि 100 में से कम से कम 40 आपको लाना होगा, तभी आपको छात्रवृत्ति के रूप में पैसा दिया जाएगा। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति के विद्यार्थियों को परीक्षा पास करने के लिए न्यूनतम 32 फीसदी अंक लाना होगा, यानी कि एस सी एस टी जो हैं उनको 100 में 32 नंबर लाना होगा मात्र। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि परीक्षा में शामिल होने के लिए विद्यार्थी का वर्ष 2022-23 में पचपन फीसदी अंक के साथ सातवीं का परीक्षा पास होना अनिवार्य है और वहीं पर वर्ष 2023-24 में कक्षा आठवीं में अध्ययनरत होना चाहिए, यानी कि जो जो वर्तमान समय में क्लास एट में है तो वे लोग इसको भर सकते हैं। और दोस्तों फॉर्म को भरने का जो फी है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, परीक्षा फी जो है दो सौ पचास रुपये है, लेकिन एस टी एस टी के लिए एक सौ पच्चीस रुपये हैं। और वहीं पर आप लोग देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है कि छात्रवृत्ति फॉर्म को भरने में किसी तरह का कोई भी दिक्कत होता है तो इस पर आप लोग फोन कर सकते हैं। और जो जो छात्र इस परीक्षा में पास करेंगे तो उनको उनको प्रत्येक साल जो है बारह बारह हजार रुपये चार साल तक यानी कि क्लास नाइन टेन इलेवन और ट्वेल्व में दिए जाएंगे, यानी कि इन सभी छात्र छात्राओं के बल्ले बल्ले रहेंगे, यानी कि बहुत सारा पैसा दिया जाएगा, अड़तालीस हजार रुपये चार साल के अंदर। तो दोस्तों इस तरह से आज आपसे झारखंड बोर्ड के छात्रों के लिए पहला महत्वपूर्ण अपडेट था। इसका हम लोग आगे बढ़े तो दूसरा अपडेट आप लोग यहाँ पर स्क्रीन में देख सकते हैं, जिसमें लिखा हुआ है कि कल से जमा होगा इंटर का पंजीयन व ग्यारहवीं का परीक्षा फॉर्म, और नीचे लिखा हुआ है रांची, यानी कि यह अपडेट भी रांची से प्रभात खबर समाचार पत्र में प्रकाशित हुआ है, जिसमें लिखा हुआ है कि इंटरमीडिएट परीक्षा 2025 का पंजीयन फॉर्म व ग्यारहवीं बोर्ड परीक्षा 2024 का परीक्षा फॉर्म 17 अक्टूबर से जमा होगा। 17 अक्टूबर कल है और कल ही से आप लोग जितने भी क्लास 11 के छात्र हैं तो आपके बोर्ड एग्जाम 2024 का परीक्षा का फॉर्म और साथ ही साथ 2025 में जो आपका इंटरमीडिएट यानी कि बारहवीं का बोर्ड एग्जाम होगा तो उसका रजिस्ट्रेशन फॉर्म जमा लिया जाएगा। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने इस संबंध में विस्तृत दिशा निर्देश जारी कर दिया है, यानी कि इसको लेकर के जो विज्ञप्ति है कल ही झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने जारी किया था, जिसका वीडियो मैंने इस यूट्यूब चैनल पर कल ही डाल दिया था। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि जैक द्वारा जारी निर्देश के अनुरूप विद्यार्थी बिना विलंब शुल्क के फॉर्म 17 अक्टूबर से 16 नवंबर तक जमा कर सकते हैं। आप लोग यहाँ पर डेट एक बार फिर से देख लीजिए कि आप लोगों का जो फॉर्म है 17 अक्टूबर से लेकर के 16 नवंबर तक जमा लिया जाएगा। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि जबकि विलंब शुल्क के साथ फॉर्म 19 नवंबर से 30 नवंबर तक जमा लिया जाएगा, यानी कि आप लोग इस डेट तक नहीं जमा कर पाएंगे तो आप लोगों का लेट फाइन लगेगा, लेकिन आपका फॉर्म जमा लिया जाएगा 17 नवंबर से 30 नवंबर तक। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि बिना विलंब शुल्क के जमा फॉर्म को जिला शिक्षा पदाधिकारी अट्ठाईस अठारह अक्टूबर से 17 नवंबर तक व विलंब शुल्क के साथ जमा फॉर्म को 19 नवंबर से 1 दिसंबर तक अग्रसारित कर सकेंगे, यानी कि फॉरवर्ड करेंगे। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि आवेदन जैक की वेबसाइट W W W dot jac dot Jharkhand dot G O V dot in slash jac के माध्यम से जमा लिया जाएगा। ये जो है फॉर्म ऑनलाइन भरा जाएगा आपके प्रिंसिपल के माध्यम से, और ये आपका वेबसाइट दिया गया है। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि फॉर्म जमा करने के लिए आवश्यक दिशा निर्देश जैक की वेबसाइट पर उपलब्ध है, यानी कि कैसे भरना है वो वहां पर उपलब्ध है। इसके बाद आगे इसमें लिखा हुआ है कि वेबसाइट पर उपलब्ध विद्यार्थियों की सूची के अनुरूप फॉर्म भरने को कहा गया है, यानी कि जो विद्यार्थियों का जो सूची है उसी के आधार पर फॉर्म को भरना है। इसका दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है कि ओएमआर सीट पर ली जाएगी ग्यारहवीं की परीक्षा। आप लोगों का जो बोर्ड एग्जाम होगा 2024 में वह ओएमआर सीट पर लिया जाएगा, जिसके बारे में लिखा हुआ है कि ग्यारहवीं की परीक्षा ओएमआर सीट पर ली जाएगी और सभी प्रश्न बहुविकल्पीय होंगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछा जाएगा। आगे इसमें लिखा हुआ है कि जैक द्वारा इस वर्ष से दोबारा पंजीयन का प्रावधान समाप्त कर दिया गया है, यानी कि अब से री रजिस्ट्रेशन नहीं होगा, सिर्फ फ्रेश रजिस्ट्रेशन होगा। इसका दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि जिन विद्यार्थियों के पंजीयन की अवधि अधिकतम तीन वर्ष समाप्त हो चुकी है उन्हें नए सिरे से पंजीयन कराना अनिवार्य होगा और वर्ष 2025 की इंटरमीडिएट परीक्षा में शामिल होने के लिए विद्यार्थियों को वर्ष 2024 की ग्यारहवीं बोर्ड परीक्षा में पास होना अनिवार्य है। यानी कि जो जो छात्र ग्यारहवीं बोर्ड परीक्षा में पास होंगे 2024 में, उसको ही 2025 के बोर्ड एग्जाम में यानी कि बारहवीं के बोर्ड एग्जाम को देने दिया जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आज आपसे झारखंड बोर्ड के छात्रों के लिए दो दो महत्वपूर्ण अपडेट था, जिसमें एक छात्रवृत्ति और साथ ही साथ दूसरा आपके बोर्ड एग्जाम को लेकर के था। और दोस्तों ठीक इसी तरह से आपके लिए जो भी छोटे बड़े अपडेट होते हैं तो इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सभी छात्रों तक भेजता रहता हूं। इसीलिए आप सभी छात्र इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रख सकते हैं। और दोस्तों यह वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा होगा तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो दोस्तों फिर से मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय झारखंड, जोहार झारखंड, thank you.